सो गाइस दो दिन से मैं यूज़ कर रहा हूँ iOS 16.4 public beta 3 update अपने iPhone 12 Pro में, तो इसका मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा गाइस। यहाँ पे जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे अपने iPhone 12 Pro में वो हुई, ये स्टोरेज से रिलेटेड। जब मेरे फ़ोन में यहाँ पे आप लोग देख लीजिए बिल्कुल खाली है। कल भी दो चार फ़ोटोज़ थी और मैंने एक वीडियो बनाई अपने iPhone 14 Pro Max से तीन मिनट की, वो मैं जिसमें ट्रांसफ़र कर रहा था। ये बात, ये प्रॉब्लम जो है मुझे एक बार नहीं कई बार फेस करने को पड़ी। इसमें जो है वो फ़ोटो जो है वो वीडियो जो है वो आ नहीं रही थी, तो यहाँ पे स्टोरेज से रिलेटेड प्रॉब्लम बता रहा था। और सेम चीज़ जब मैंने वीडियो को जो है अपना आई मूवी से एडिट किया, इसको जब मैं सेव किया, तब जो है ऐसा कह रहा था फ़ोन में जो है स्पेस नहीं है, जबकि फ़ोन मेरा गाइस पूरा का पूरा खाली है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस फ़ोन में जो है कुछ भी नहीं है, कुछ ऐप्स पड़ी हुई हैं। एक सौ अट्ठाईस जी बी का फ़ोन है, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए कितना खाली पड़ा है, पूरा का पूरा एक तरीके से खाली मैं कहूँगा, सिर्फ तेईस चौबीस जी बी भी वो जो है वो भरा हुआ है। तो यहाँ पे मुझे सबसे बड़ी जो दिक्कत हुई है वो स्टोरेज से रिलेटेड हुई है। और जो दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है गाइज़ वो मैं आपको बता दूँ, इसमें जो परफॉर्मेंस का जो है इशू मुझे बहुत ज़्यादा हो रहा है दो दिन से, जब से मैंने इसमें पब्लिक बीटा थ्री इंस्टॉल किया है, तो परफॉर्मेंस से रिलेटेड मुझे जो है काफ़ी दिक्कत हो रही है। जैसे कि नॉर्मल ऐप्स जो होते हैं अपना यूट्यूब वगैरह है, फेसबुक, Instagram वगैरह है, तो इनमें भी जो है थोड़ा थोड़ा महसूस हो रहा है कि जो है अब स्लो चल रहे हैं। और गाइज़ जो है अभी मैंने एक चीज़ और नोटिस की अपने फ़ोन में, अपने फ़ोन में जब मैं कुछ ऐप्स डाउनलोड कर रहा था, काफ़ी सारी मैंने की, आप लोग देख लीजिए बहुत सारी ऐप जो है मैंने डाउनलोड की, तो यहाँ पे ऐप डाउनलोडिंग का जो स्पीड है वो भी काफ़ी कम हुआ है, मुझे इस चीज़ से भी दिक्कत हुई है यहाँ पे अभी के अभी। और यहाँ पे इंटरनेट जो स्पीड है वो काफ़ी स्लो हो रही है, ये बात सच है। जब भी मैं इंटरनेट अभी मैं घर पे यूज़ करूँ या फिर अभी मैं ऑफिस में हूँ तो वहाँ यूज़ करूँ या फिर मैं अपना मोबाइल डाटा यूज़ करूँ तो भी मुझे दिक्कत हो रही है। यहाँ पे जो है स्पीड से रिलेटेड जो है काफ़ी जो है स्लो मुझे लग रहा है। यहाँ पे अगर बात करूँ और दिक्कत की तो एयर ड्रॉप का इशू मैंने आपको बताया, एयर ड्रॉप का भी इशू है। कभी-कभी जो है सर्च में ही नहीं आ रहा था मेरे iPhone twelve fourteen pro max से जब मैं इसमें जो है डाटा ट्रांसफ़र कर रहा था, कभी आ जाता है और कभी जो है वो नहीं आ रहा था। यहाँ पे ओवर हीटिंग भी हल्की हल्की सी मुझे अब महसूस हो रही है, पहले नहीं थी, बट यहाँ पे बैक साइड और इसके जो बटन्स हैं वो थोड़ा ओवर हीट करने लग रहे हैं, तो यहाँ पे ओवर हीटिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है। और एक बड़ी प्रॉब्लम है जो कि मुझे लग रहा था कि ऐसी प्रॉब्लम तो कभी नहीं आनी चाहिए, मेरे iPhone 14 जो है इस फ़ोन में जो है फेस आईडी, फेस आईडी जो है कभी-कभी वर्क नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे फेस आईडी से रिलेटेड भी प्रॉब्लम आ रही है। मतलब अभी जैसा जेब में पड़ा है तो कभी-कभी जब जो है मैं फ़ोन निकालता हूँ तब जो है दिक्कत करता है, और कभी-कभी ऐसे भी जो है वो फेस आईडी जो है हल्की हल्की सी वो जो है दिक्कत कर रही है यहाँ पे। और मैं बात करूँ यहाँ पे जब मैं टाइपिंग वगैरह करता हूँ और चैटिंग वगैरह करता हूँ तो वहाँ पर भी जो है कीबोर्ड सही तरीके से जो है वो काम नहीं कर रहा है। ये कुछ सात आठ प्रॉब्लम जो है, छः सात प्रॉब्लम जो है मेरे साथ हुई है iPhone 12 Pro में जो है, जो मैंने आप लोगों तक शेयर की है। और यहाँ पे मैं बात करूँ और कुछ जो है बैटरी बैकअप की मेन चीज़ वो कैसा है, तो यहाँ पे प्रूफ के साथ आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। मेरे iPhone जो इसकी बैटरी हेल्थ है वो है 87%, और यहाँ पे भी इसको मैंने चार्ज कब किया था अभी यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि मैंने इस फ़ोन को जो है अभी पूरी तरह से पूरा फॉर्मेट किया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो रही थी मुझे इस, इस फ़ोन में।
सो यहाँ पे गाइस जो है मैंने आपको जितनी भी प्रॉब्लम्स बताई, ये प्रॉब्लम तो हो ही रही थी, इस वजह से मैंने अपने आईफोन इसको जो है पूरी तरह अभी के अभी जो है पूरा फॉर्मेट किया है, जिस वजह से यहाँ पे भी लास्ट चार्ज लेवल जो है वो आपको नहीं दिख रहा होगा। तो ये दो घंटे से मैं यूज़ कर रहा हूँ फ़ोन को, मैं इसमें जो है सारे ऐप्स डाउनलोड की, आईडी वगैरह जो है बैकअप कुछ मैं रखता नहीं हूँ वैसे तो, तो यहाँ पे सारा कुछ जो डाउनलोड वगैरह ऐप्स की है तो वहीं का ये दो घंटे स्क्रीन ऑन टाइम आपको जो है वो दिख रहा है। सो बैटरी बैकअप मैं कहूँगा इस अपडेट का ठीक ठाक है, बहुत ख़राब नहीं है। तो बैटरी से रिलेटेड मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई है। बाकी सबसे ज़्यादा दिक्कतें जो हुई हैं स्टोरेज से related, performance, app downloading, internet, air drop, over heating, face ID, keypad. So यहाँ पे ये सब छोटी छोटी जो दिक्कतें हैं वो मुझे काफ़ी सारी जो है अपने आईफोन जो है 12 प्रो में वो हुई हैं। सो यहाँ पे मैं उम्मीद करता हूँ कि जो है अभी जब इसका स्टेबल अपडेट आएगा iOS 16.4 का, तो ये सारी प्रॉब्लम जो है वो ठीक हो जाएंगी। बाकी इसका अगला अपडेट जो है अभी छः सात दिन के बाद, पाँच छः दिन के बाद आ ही जाएगा जो है iOS 16.4 public beta 4। जैसा भी कोई भी अपडेट आएगा तो जो है उसके बाद हो सकता है ये प्रॉब्लम जो है वो ठीक हो जाए। और कभी-कभी यहाँ पे विजेट्स में जो है गायब हो जाता है। ये प्रॉब्लम आज से नहीं है, बहुत साल से है। यहाँ पे विजेट जो ये होता है ना वेदर वाला, तो ये गायब हो जाता है यहाँ पे। इसको अभी तक एप्पल ने सही तरीके जो है वो फिक्स नहीं किया है। होप जो है मुझे आशा है कि जो है एप्पल से कि अगले अपडेट में ये सारी चीज़ें जो है एप्पल फिक्स कर देगा। रही बात ये अपडेट आपको करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, तो मेरे हिसाब से जो है आपको थोड़ा सा स्किप कर सकते हो, थोड़ा वेट कर लो, पाँच छः दिन के बाद जो है एक और अपडेट आ जाएगा तो वो कर सकते हो। बाकी आपकी मर्जी जो है आपको करना है तो कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारी नई नई चीज़ें तो इस अपडेट में थी नहीं जो मैंने आप लोगों को बताया। और थोड़ा सा वेट कीजिए, जैसे कोई और अपडेट आता है उसकी वीडियो आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच जाए। सो मिलता हूँ आप लोगों से अगली अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।